नमस्कार दोस्तों, मैं तेजवीर सिंह Aap Tak Sports न्यूज में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया ने श्रीलंका को दो एक से हराकर टी ट्वेंटी सीरीज अपने नाम की। अब इंडिया को तीन ओडीआई मैच खेलने हैं। कहां खेलने हैं, कैसे खेलने हैं, क्या स्क्वाड रहेगा, इसकी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और हां, बेल आइकन को दबाना न भूलें, जिससे कि आपको आने वाले मैचों की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आइए चलते हैं। तो दोस्तों, इंडिया और श्रीलंका के बीच पहला ओडीआई मैच गुवाहाटी में 10 जनवरी को खेला जाएगा। इस मैच का सीधा प्रसारण डेढ़ बजे से होगा। आप इस मैच को स्टार स्पोर्ट्स व डीडी स्पोर्ट्स पर देख सकते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं उन खिलाड़ियों को जो टी ट्वेंटी में थे लेकिन ओडीआई सीरीज से उनको बाहर जाना पड़ा है। तो दोस्तों, पहला नाम है हर्षल पटेल का। हाँ, तेज गेंदबाज हर्षल पटेल को ओडीआई सीरीज से बाहर कर दिया गया है। वैसे ही एक तेज युवा गेंदबाज हैं शिवम मावी। शिवम मावी को भी ओडीआई सीरीज से बाहर कर दिया गया है। वैसे ही एक तीसरा नाम है, वो भी युवा बैट्समैन है, राहुल त्रिपाठी। राहुल त्रिपाठी को भी ओडीआई सीरीज से बाहर कर दिया गया है। अब दोस्तों, जिन खिलाड़ियों को दोबारा टीम में वापस लिया गया है उनमें पहला नाम है कप्तान rohit sharma का। जी हां, इस ओडीआई सीरीज की कमान एक बार फिर कप्तान rohit sharma संभालेंगे। वैसा ही एक दूसरा नाम है मिस्टर भरोसेमंद के नाम से जाने वाले श्रेयस अय्यर का। श्रेयस अय्यर को फर्स्ट श्रीलंका के खिलाफ फर्स्ट ओडीआई मैच में मौका दिया गया है। और क्रिकेट के किंग कहे जाने वाले तीसरा नाम है virat kohli का, जिनके बिना इंडियन क्रिकेट सूना दिखाई देता है, उनको शामिल किया गया है क्योंकि ये पूरी टीम विश्व कप के लिए तैयारी कर रही है। वैसा ही एक चौथा नाम है लोकेश राहुल का। लोकेश राहुल हाल ही मैचों में फेल चल रहे हैं, लेकिन एक बार उन पर फिर विश्वास जताया गया है और उनको मौका दिया गया है। अब हम बात करते हैं बॉलरों की, जिनमें से बॉलर जिनको निकाला गया है उनमें किस बॉलर को शामिल किया गया है। तो चोट से उबरकर आए jasprit bumrah को इंडियन बॉलिंग की कमान संभालने को मिली है और वो श्रीलंका के खिलाफ ओडीआई सीरीज में पूरे में भाग लेंगे। तो ऐसा ही एक दूसरा नाम है मोहम्मद सिराज का। मोहम्मद सिराज को भी वर्ल्ड कप को देखते हुए टीम में शामिल किया गया है और वो अपनी शुरुआत श्रीलंका दौरे से ही करेंगे। वैसा ही एक तीसरा नाम है जो सबसे ओल्ड हैं, उनमें आता है मोहम्मद शमी का। मोहम्मद शमी को भी इंडिया श्रीलंका के बीच होने वाले फर्स्ट ओडीआई मैच के लिए शामिल किया गया है। अब बात करते हैं हम टॉप ऑलराउंडर, बॉलिंग ऑलराउंडर जो इस समय इंडिया में अपना अच्छा स्थान बनाए हुए हैं, वो है वाशिंगटन सुंदर। इनको भी श्रीलंका के खिलाफ होने वाली ओडीआई सीरीज में मौका दिया गया है। अब पूरी टीम कुछ इस प्रकार से है: rohit sharma captain, Shubman Gill, virat kohli, surya kumar yadav, Shreyas Iyer, kl rahul, Ishan Kishan, hardik pandya, Washington Sundar, Yuzvendra Chahal, Kuldeep Yadav, Axar Patel, Mohammed Shami, Mohammed Siraj, Umran Malik, Arshdeep Singh. इसमें कैप्टन होंगे rohit sharma और इसके वाइस कैप्टन होंगे hardik pandya. दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें, जिससे कि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।